हेलो गाईज आज की इस वीडियो में हम बेलजियन मेलनोईज डॉग ब्रीट से रिलेटेट कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट्स को जानेंगे अगर आप भी इस बेलजियन मेलनोईज डॉग ब्रीट के बारे में जानना चाहते हैं सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए इस डॉग ब्रीट का ओरिजिन बेलजियम से है गाईस बेलजियम मेलनोईज एक मीडियम टू लाज साइज की डॉग ब्रीट है गाईस अगर मैं आपको इनकी हाइट के बारे में बताऊं तो इसमें एक मेल डॉग की एवरेज हाइट 24 तू 26 इंच होती है और एक फीमेल डॉग की एवरेज हाइट 21 तू 24 इंच तक हो सकती है गाईज अगर हम इनके weight की बात करें तो इसमें एक male dog का average weight 25-30 kg तक होता है और एक female dog का average weight 21-25 kg तक हो सकता है गाईज इन dogs की average lifespan 12-14 years तक होती है और इन dogs को Belgian sheep dogs और Belgian shepherds के नाम से भी जाना जाता है गाईज कुछ लोग Belgian melinoise dogs को German shepherd dogs समझ लेते हैं लेकिन मैं आपको बता दू दोनों ही dogs एक दूसरे से काफी different है हालाकि Belgian melinoise dogs कुछ हद तक German shepherd की तरह जरूर दिखते हैं लेकिन दोनों एक different dog breed है जल्दी दोनों dogs के बीच में comparison वीडियो भी लेकर आऊँगा आप उसके लिए जरूर से इंतजार करना गाईज ये dogs, police dogs और military working dogs होते हैं इंडियन आर्मी के पास भी कई सारे Belgian melinoise dogs हैं और इन्हें कई सारे operations में शामिल भी किया जाता है बगदादी और लादेन जैसे terrorist को मार गिराने में Belgian melinoise dogs की एहम भूमिकाएं थी चाहे फिर बात हमारे इंडियन आर्मी के एक जाबास dog rocket assault की हो Belgian melinoise dogs देश की सेवा में हमेशा तत पर रहते हैं गाईज आप आई बटन पर क्लिक करके rocket assault की भी स्टोरी सुन सकते हैं उस वीडियो की लिंक में नीचे description box में भी दे दूँगा इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को जरूर देखना गाईज ये dogs 45 miles per hour की speed से दोड सकते हैं और किसी भी तरह के खत्रे को मार गिराने में सक्षम होते हैं गाईज ये dogs बहुत अच्छे skydivers भी होते हैं एसे कई सारे military operations होते हैं जहां पर direct lane नहीं किया जा सकता है इसी लिए एसी जगह जाने के लिए कई बार skydiving करनी पड़ती है और ये dogs बहुत आसानी के साथ military mains के साथ skydiving कर लेते हैं गाईज यहां तक कि इन dogs को खुद से भी skydiving करने के लिए trend किया जा सकता है गाईज आईए इन dogs से जुड़े हुए कुछ और interesting facts को जानते हैं नोगच की दूरी से smell को पहचान कर शिकारी का track तलाश कर सकता है ये dog दो फिट गहराई में भी अगर कुछ छुपाया गया है तो उसे आसानी से ढून निकाल सकता है ये dog 24 घंटे के बाद भी किसी व्यक्ति के रास्ते से गुजरने की smell को पहचान सकता है ये dog दो से तिन फिट तक उची दिवार को बिना किसी रुकावट के आसानी से पार कर सकता है ये dog गाईज इंडिया के बाहर बहुत से लोग इन्हें अपने घरों में as a pet रखते हैं लेकिन इंडिया में रेरली ही आपको कोई ऐसा मिलेगा जो इन्हें अपने घरों में as a pet रखता है तो अच्छा होगा अगर आप भी इन dogs को अपने घरों में as a pet ना रखें क्योंकि ये dogs काफी energetic और intelligent dogs होते हैं और इन्हें आप simple dogs की तरह अपने घरों में as a pet नहीं रख पाएंगे हो सकता है आप इनकी requirements भी पूरी ना कर पाए Guys I think you must have known so far that how energetic and extremely intelligent dogs are they So guys यही था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको Belgian Malinoise dog breed के बारे में कई सारे interesting facts बताए अगर वीडियो पसंद आया हो तो like करें हमारे channel को subscribe करें मिलेंगे को नए interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई